इस वीकेंड पर परभास की मोस्ट वेटर्ट फिल्म कलकी का अगाज हुआ कलकी फिल्म की कलेक्शन की गरबाद करे तो इस फिल्म को अच्छा खासा कलेक्शन मिलता देखने को मिल रहा है साथी फिल्म के अगर एक्टर की बात करें तो परभाद इस फिल्म के लीड अपनेता है, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चाएं की जा रही हैं आमिताब बच्चन की, हाला कि इस फिल्म में कुछ ऐसा भी देखने को मिला, जिसको लेकर कई सारे लोग अपनी आपत्ती भी चता बच्चन दिया है, अब जैसे के लिए जानते हैं, आप चीस के नग रिदेशन बने फिल्म के बोकिसस पर खुँग कमाई कर रहे हैं, ये फिल्म 27 जून को सिनेमा घरो में सब्सक्राइब पूरे सब्सक्राइब एक प्रपास अमितावरों दीबका के किर्दार पर सवाल उठा है, उन्होंने दावा किया कि फिल्म भारत के इसके साथ ही उन्होंने भीडियो बना कर फिल्म का रिव्यू किया, वीडियो मनोंने काफी कुछ का है और दावा किया है कि इस फिल्म को लेकर हर सनातनी को आहत होना चाहिए, ठीक उसी तरह जैसे परभास के आकरी फिल्म आदी पुरुष को देखने के बाद हिंदू धरम को मानने वाले पुए थे, मुकेश खना ने इस्टागरान स्टोरी पर फिल्म के पोस्टर को शीर किया है और पोस्टर में सभी स्टार कास्ट दिखाई दे रहे, इसे शीर करते होई कैप्शन में लिखते हैं कि इस उनका नाम कलकी नहीं बलकी कल की होना चाहिए था, मुकेश मुकेश खना आगे इस पोस्ट में ये भी लिखते हैं कि अश्वत्थामा के माथे की मनी अर्जुन और भीम ने निकाल कर दुरोपती को आकर दी थी, इसके पांच पुत्रों को अश्वत्थामा ने रात के अंधेरे में खेमे में घुज कर मार डाला था, इसलिए वो अश पोस्ट वारेल होने के बाद मुकेश खना ने अपने यूटूब चैनल पर भी फिर्म का रिव्यू किया, जिसको लेकर उन्हें काफी कुछ अपनी भडास भी निकाली है